नमस्कार दोस्तों, सुरेन हिंदी क्लास में आज हम पढ़ेंगे राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा हिंदी के प्रथम प्रश्न पत्र की प्रथम इकाई। यानी ये जो है ये प्रथम प्रश्न पत्र है और इसकी पहली इकाई जो है वो हम पढ़ेंगे। यहाँ पर पहली इकाई है हिंदी भाषा तथा व्याकरण से संबंधित। पढ़ना क्या है, हम सिर्फ इतनी चर्चा करेंगे इसमें कि इस पहली इकाई में क्या है और इसमें कितना टाइम हमें लग सकता है कवर करने में, पुस्तकें हम कौन-कौन सी इसके अंदर पढ़ें, यानी मुख्य रूप से इसमें हम कौन-कौन सी किताबें जो है वो काम में ले सकते हैं और क्या कहाँ से इसकी तैयारी हम करें। देखिए ये जो पहली इकाई है, कुल पाँच इकाई हैं। इस तरह से पहले और दूसरे प्रश्न पत्र में दस इकाई हैं, कुल पाँच इकाई प्रथम प्रश्न पत्र में है और पाँच इकाई जो है वो दूसरे प्रश्न पत्र में है। यानी कुल मानकर हम ये चलें कि अभी सत्तर दिन हम यदि हम मानकर चलें कि अक्टूबर में एग्ज़ाम हो जाए तो अगस्त और सितंबर साठ दिन हमारे पास पूरे हैं और दस दिन जो है वह हमारे पास जुलाई महीने के बचे हुए हैं, सत्तर दिन हैं। और एक इकाई को हम यदि सात दिन पढ़ते हैं तो सात पंजे पैंतीस, पैंतीस घंटे हो गए। और दोनों इकाइयों को यदि हम सात सात दिन भी यदि हम देते हैं तो सत्तर दिन जो है वो इसके लिए तैयार होते हैं। अब देखिए सत्तर दिन का समय जो है वो हमारे पास पूरा पूरा बचा हुआ है और एक इकाई को हम पाँच दिन तक पढ़ें, इतना नहीं है कि केवल उस इकाई को ही हमने पढ़ लिया है, बल्कि बीच में समय निकाल कर दूसरी इकाइयों को पढ़ें और साथ में हमें जो है वो तीसरे प्रश्न पत्र की बराबर तैयारी जो है उसके साथ साथ रखनी पड़ेगी। तो तीसरा जो प्रश्न पत्र है उसमें एक विशेष ध्यान देने की बात यह है कि उसमें पिछले जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें लगभग सौ में से पैंतालीस क्वेश्चन करंट अफेयर से जुड़े हुए थे, तो उसका हम लगभग रोज़ ही एक घंटे जो है करंट अफेयर का वीडियो जो है हम देख सकते हैं। यूट्यूब पर बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट जो है उसके हमें मिल रहे हैं। अब हम बात करेंगे प्रथम प्रश्न पत्र की प्रथम इकाई से संबंधित, हिंदी भाषा तथा व्याकरण से संबंधित है ये इकाई। और इसमें हम कौन सी बुकों का सहारा ले सकते हैं, कौन सी किताब पढ़ें और इसमें क्या-क्या है, ये हमारे यहाँ नॉलेज में होना चाहिए। इसमें कुल पाँच इकाई हैं, एक सौ पचास प्रश्न हैं। पाँच इकाई हैं, एक सौ पचास प्रश्न हैं। एक इकाई से औसत तीस प्रश्न बनते हैं। किसी इकाई से बत्तीस क्वेश्चन आ सकते हैं, किसी से अट्ठाईस आ सकते हैं, किसी से पैंतीस क्वेश्चन आ जाएं, किसी से पच्चीस क्वेश्चन आ जाएं, लेकिन औसत तीस क्वेश्चन जो है वो एक इकाई से बनते हैं। तो ये जो इकाई है ये हिंदी भाषा का उद्भव विकास हिंदी भाषा की प्रमुख बोलियां हैं, जैसे राजस्थानी है, ब्रजभाषा है, खड़ी बोली है, अवधी है, भोजपुरी है। अब जैसे हम हिंदी भाषा का उद्भव और विकास पढ़ेंगे, ठीक वैसे ही हमें राजस्थानी भाषा का उद्भव और विकास पढ़ना है, ब्रजभाषा का उद्भव और विकास पढ़ना है और खड़ी बोली का उद्भव और विकास पढ़ना है, अवधी का और भोजपुरी का भी उद्भव और विकास पढ़ना है और इसमें लिखा हुआ प्रमुख साहित्य की प्रमुख रचनाएं भी हमें इसमें पढ़नी है। राजस्थानी भाषा का प्राचीन स्वरूप जैसे डिंगल है, तो डिंगल का उद्भव और विकास पढ़ना है। डिंगल में लिखा गया प्रमुख साहित्य हमें पढ़ना है। राजस्थान की प्रमुख बोलियां हैं जैसे मारवाड़ी है, शेखावाटी है, मेवाती है, ढूंढाड़ी है, हाड़ौती है, मालवी है और वागड़ी है। इनका क्षेत्र स्थान क्या है वो सब हमें इसमें पढ़ना पड़ेगा। इन बोलियों से संबंधित, इन बोलियों में भी यदि कोई साहित्य लिखा गया है तो वो भी हमें पढ़ना है। ये सब हमें कहाँ मिलेगा, ये देखिए। दूसरी इसमें ये बात भी लिखी हुई है कि राजभाषा के रूप में हिंदी की संवैधानिक स्थिति तथा मानक हिंदी, इस विषय से संबंधित तो पूर्व में वीडियो डाला हुआ भी है, इसी परीक्षा के संदर्भ में पिछली बार डाला था। और देवनागरी लिपि की विशेषताएं तथा मानकीकरण, इस विषय से संबंधित भी जो है, इस टॉपिक से संबंधित भी वीडियो पहले का डाला हुआ है इसी परीक्षा के संदर्भ में। तो ये चीज़ें हमें कहाँ से मिलेंगी? ये चीज़ें हमें मिलेंगी हिंदी भाषा के विकास पुस्तक से। एक पुस्तक है गोपाल राय की, गोपाल राय जिसके लेखक हैं और हिंदी भाषा का विकास पुस्तक का नाम है। यदि हमें वो पुस्तक मिल जाती है तो इस इन विषयों से संबंधित बहुत अच्छा मैटर उसमें है। यदि हमें बुक मिलती है डॉक्टर हरदेव बाहरी की, जिसका नाम है हिंदी भाषा, तो हमें वो बुक यदि मिल जाए तो उसमें भी जो है इन टॉपिकों से संबंधित बहुत अच्छे विस्तार से जो है वो लिखा हुआ है। भोलानाथ तिवारी जी की एक पुस्तक है हिंदी भाषा। यदि हम हिंदी भाषा को पढ़ते हैं भोलानाथ तिवारी जी की, तो उस पुस्तक में भी जो है इन विषयों से संबंधित बहुत अच्छा मैटर जो है वो दिया हुआ है। लेकिन इतना ध्यान में रखना है कि जो टॉपिक लिखे हुए हैं हम उनको छुएं ज़रूर, हम उनके बारे में पुस्तक में जो है मूल पुस्तक में ज़रूर उनके बारे में पढ़ें, ताकि उनसे संबंधित कोई प्रश्न आए तो हम उसका उत्तर जो है वो लिख सकते हैं। अब देखिए, हिंदी व्याकरण है। हिंदी व्याकरण है मानक वर्णमाला है, शब्द है तथा शब्द निर्माण है। इसमें उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास, वाक्य एवं वाक्य भेद। वाक्य जैसे रचना के आधार पर वाक्य, अर्थ के आधार पर वाक्य। रचना की दृष्टि से वाक्य तीन प्रकार का होता है और अर्थ की दृष्टि से वाक्य जो है वो आठ प्रकार का होता है, तो वो हमें इसमें पढ़ना पड़ेगा। शब्द शुद्धि एवं वाक्य शुद्धि, इन दोनों ही विषयों से संबंधित विस्तृत वीडियो जो है वो डाला हुआ है इसी परीक्षा के संदर्भ में, तो हम वो देख सकते हैं।
शब्द के व्याकरणिक प्रकार हैं, जैसे संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है, क्रिया है, क्रिया विशेषण है, संबंध सूचक अव्यय और समुच्चय बोधक अव्यय। ये बिंदु जो है वो हमें व्याकरण की पुस्तक से पढ़ सकते हैं। अब देखिए, व्याकरण की पुस्तक ढेर सारी हैं मार्केट के अंदर और हमें जहाँ तक उपलब्ध हो सकती हैं पुस्तकें आजकल सभी उपलब्ध हैं और ढेर सारी उपलब्ध हैं। लेकिन जो बिंदु इसमें दिए गए हैं, उपसर्ग प्रत्यय संधि समास वाक्य वाक्य भेद शब्द शुद्धि वाक्य शुद्धि, ये डॉक्टर राघव प्रकाश की पुस्तक में बहुत अच्छे दिए गए हैं। और यदि हम बात करें संज्ञा सर्वनाम विशेषण क्रिया विशेषण सम, संबंध सूचक अव्यय समुच्चय बोधक अव्यय, तो ये हम अन्य पुस्तक से जो है वो पढ़ सकते हैं। लेकिन ये उसमें इतने अच्छे नहीं दिए गए। लेकिन ऊपर जो बिंदु दे रखे हैं शब्द सुखी शुद्धि वाक्य शुद्धि तक, वो राघव प्रकाश की जो हिंदी चलती है व्यवहारिक व्याकरण हिंदी, तो वो उसमें बहुत अच्छा दे रखा है। और नीचे के जो बिंदु हैं संज्ञा सर्वनाम विशेषण क्रिया क्रिया विशेषण संबंध सूचक अव्यय समुच्चय बोधक अव्यय, ये हमें अन्य पुस्तक से जो है वो हम पढ़ सकते हैं। कक्षा नौ से बारह की हिंदी चलती है, उसमें यदि हम सरसरी दृष्टि से देख लें तो उसमें भी देख सकते हैं और अन्य पुस्तकों से भी हमें इनको देख लेना चाहिए ताकि अच्छे से तैयारी हो सके। तो ये हमारी प्रथम इकाई है और प्रथम इकाई का मतलब है कि हम सात दिन तक इस इकाई का रिवीजन करें। ज़्यादा समय इसमें लेने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ज़्यादा गहराई से भी इसमें जाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन इन बिंदुओं को एक एक बार हम ज़रूर देखें। और ऐसा नहीं है कि हम इसको पढ़ रहे हैं तो उसके साथ साथ हम अन्य टॉपिक जो है वो पढ़ ही नहीं रहे बिल्कुल भी, उनको भी हमें ध्यान में रखना है। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ हिंदी विषय के लिए ये है कि इसमें संख्या ज़्यादा है, प्रतियोगी ज़्यादा हैं, तो हमें तीसरा जो प्रश्न पत्र है उसकी बराबर तैयारी जो है वो करते रहना है। तीसरे प्रश्न पत्र में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है, वो ये है कि जो करंट अफेयर है उसको हम हर दिन यदि पढ़ें अभी से तो उससे जुड़े हुए जो भी प्रश्न आएंगे वो हमारे सही हो सकते हैं। तो हम आज हम इतनी ही चर्चा करेंगे इसमें और फिर आगे जो है वो हम दूसरी इकाई के बारे में चर्चा करेंगे। दूसरी इकाई इसकी भारतीय काव्यशास्त्र से संबंधित है और काव्यशास्त्र की इकाई जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। दूसरी और तीसरी, दूसरी भारतीय काव्यशास्त्र है और तीसरी जो इकाई है वो पाश्चात्य काव्यशास्त्र है और ये दोनों ही इकाई सबसे महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण इसलिए हैं इसमें क्योंकि इनमें बिंदु कम हैं और प्रश्नों की संख्या अधिक है। तो इनको हम जो है वो आगे अगले वीडियो में जो है वो देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।